हेलो एवरीवन तो आज है संडे और संडे को बच्चों की डिमांड पर मैंने बनाकर तैयार किया ये white sauce pasta जो बहुत ही शानदार बनी थी। आप देख सकते हैं कितना जूसी, यमी और टेस्टी बन के तैयार हुई है ये white sauce pasta. तो चलिए फिर आपके साथ इसकी रेसिपी शेयर करती हूँ जो 10 मिनट में बन के तैयार हो जाती है, झटपट बन के तैयार हो जाती है और एक पॉट में ये बन कर के तैयार हो जाती है। तो स्टार्ट करते हैं इस पास्ता को बनाना, जो इसे बनाना बहुत ही आसान है, लेकिन ये बनती बहुत शानदार है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, कुकटॉप पे रखेंगे कोई भी एक पॉट, उसमें ऐड करेंगे पानी। तो लगभग एक लीटर के करीब पानी ऐड कर दीजिए, उसमें आधे चम्मच ऑयल ऐड कर दे, लगभग आठ से दस बूंद तेल का ऐड कर दीजिए। है ये पास्ता मैं चार से पाँच लोगों के लिए बना रही हूँ। तो मैंने एक लीटर के करीब पानी ऐड कर दिया, आठ से दस बूंदे तेल के डालें और ऊपर से डालें स्वाद अनुसार नमक। तो हाँ जी, स्वाद अनुसार ही नमक डालना है, कम नमक नहीं डालना। अब यहाँ पे ऐड कर देंगे ये पास्ता। तो मैंने ये पास्ता ऐड कर लिया है, आप चाहें तो किसी भी शेप का पास्ता ऐड कर सकते हैं। सारे शेप का पास्ता मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं। तो मैंने ये पास्ता ऐड कर दिया है। अब इसे हमें छः से सात मिनट के लिए उबालना है। 80 परसेंट कुक करना है पास्ता को, उससे ज़्यादा नहीं कुक करना। जी हाँ, कुल मिला के पास्ता को सिर्फ और सिर्फ 80 परसेंट ही हमें कुक करना है। 20 परसेंट जब हम इसे इसके सॉस के अंदर डाल करके पकाएँगे तब ये अच्छे से कुक हो जाएगा। तो इसे हमें 80 परसेंट ही कुक कर लेना है। तो लगभग पाँच से छः मिनट लगेंगे और हमारा पास्ता जो है वो अच्छे से उबल जाएगा। बीच बीच में इसको एक से दो बार चेक करते रहें, चलाते रहें, नहीं तो ये तली के अंदर चिपक सकता है। अब ये देखिए हमारा पास्ता जो है वो अच्छे से कुक हो चुका है। हल्की सी कच्ची है ये, 80 परसेंट ये लगभग कुक हो चुकी है। अब इसे क्या करेंगे कि इसे हम छान लेंगे। तो इस तरीके से छन्ने से छान दीजिए और इसे झटपट से पानी से वॉश कर लीजिए। इससे क्या होगा कि जैसे ही आप इसे पानी से वॉश करेंगे ये अपना स्टीम करने का टेम्परेचर जो है वो डाउन हो जाएगा और स्टीम होना बंद हो जाएगा, जिससे कि ये 80 परसेंट तक ही कुक रहेगा और 20 परसेंट ये कच्चा रहेगा। तो जब आप इसे सॉस में पकाएंगे तो ये परफेक्ट बन करके आएगा। अगर आपने इसे अभी 80 से ज़्यादा परसेंट कुक कर दिया तो जब आप इसे सॉस में पकाएंगे तो ये गीला बन जाएगा, चिपचिपा बन जाएगा और ये टूटने लगेगा। तो इसे फटाफट से छान लें। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से छान लिया है। ऊपर से इसे झटपट से पानी डाल दें, इससे इसका टेम्परेचर डाउन हो जाएगा और ये स्टीम होना बंद हो जाएगा। तो बस इसी तरीके से पास्ता को अच्छे से वॉश कर लीजिए जिस तरीके से मैंने किया है। बस इसे अब हम रखेंगे साइड में। आप चाहें तो यहाँ पे हल्का सा ऑयल भी ग्रीस कर सकते हैं, जिससे कि हमारा पास्ता जो है वो आपस में चिपकेंगे नहीं। अब कुकटॉप पे रखेंगे एक पैन या कढ़ाई, उसमें ऐड करेंगे बटर। तो मैंने लगभग एक टुकड़ा बटर का ऐड कर दिया है, एक चम्मच के करीब ये बटर होगा, इतना हमें ऐड करना है। जब हमारा बटर अच्छे से गर्म हो जाए तो सबसे पहले इसमें चॉप किए हुए गार्लिक ऐड कर देंगे। तो ये मैंने चॉप किए हुए गार्लिक को ऐड कर दिया है।
अब गार्लिक के साथ साथ हम एक हरी मिर्च को भी बारीक चॉप करके इसमें ऐड कर देंगे। तो ये मैंने बारीक चॉप करके ऐड कर दिया गार्लिक और हरी मिर्च को। अब ये मीडियम साइज़ का एक प्याज है, उसे भी हम बारीक चॉप करके इसमें ऐड कर देंगे। अब इन सबको हमें, अब इन सबको हमें अच्छे से गोल्डन होने तक भूनना है। लगभग दो से तीन मिनट तक इसे अच्छे से गोल्डन होने तक भूनें। ये देखिए हमारा गार्लिक, अनियन और साथ में हरी मिर्च बिल्कुल अच्छे से गोल्डन हो चुकी है। अब इस स्टेज पे हमें क्या करना है कि यहाँ पे दो चम्मच के करीब मैदा ऐड करेंगे। तो मैं चार से पाँच लोगों के लिए पास्ता बना रही हूँ तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच के करीब मैदा लिया है। अगर आप इससे कम लोगों के लिए पास्ता बनाएँ तो आप एक चम्मच के करीब मैदा ऐड करें, या फिर अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए पास्ता बना रहे हैं तो आप एक चम्मच मैदा बढ़ा भी सकते हैं, जिससे कि आपकी सॉस जो है वो थोड़ी ज़्यादा या कम बनेगी। तो बस इसे अब हमें अच्छे से भूनना है। टेम्परेचर यहाँ पे बिल्कुल लो कर देना है क्योंकि हमें मैदे का कलर नहीं चेंज करना, केवल मैदे को अच्छे से भून लेना है। अगर आपने मैदे का कलर चेंज कर दिया तो मैदा जो है वो ब्राउन ब्राउन सा लगेगा और आपकी पास्ता जो है वो वाइट नहीं लगेंगे खाने में और देखने में, तो वो बिल्कुल कैफ़े या फिर रेस्टोरेंट जैसा नहीं बन करके तैयार होगा। तो इस मैदे को हमें एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भूनना है और एक से दो मिनट भूनने के बाद आप देखेंगे एक अच्छी सी खुशबू आनी शुरू हो जाएगी। तो जब मैदे से एक अच्छी सी खुशबू आनी शुरू हो जाए तो यहाँ पे हम दूध ऐड कर देंगे। तो मैंने लगभग आधे लीटर आधे ग्लास से ज़्यादा दूध ऐड किया है। आपने जितना मैदा ऐड किया उस हिसाब से दूध ऐड कर दें, क्योंकि हमें सॉस बनाना है और सॉस थोड़ी पतली होनी चाहिए। अब यहाँ पे ओरिगेनो ऐड कर देंगे तो लगभग दो चम्मच के करीब ओरिगेनो ऐड कर दिया है मैंने। साथ में ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो सॉस जितना आप बना रहे हो उसी हिसाब से नमक ऐड करें। साथ में ऐड कर दीजिए चिली फ्लेक्स और ढेर सारी चीज़ ऐड कर दीजिए। जितना चीज़ आपके बच्चों को पसंद हो आप उतना ऐड कर दीजिए। और ये देखिए हमारी जो ग्रेवी है थोड़ी थिक हो गई है, तो इस समय आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे थोड़ा दूध और ऐड कर दीजिए और इस ग्रेवी की कंसिस्टेंसी को करेक्ट कर लीजिए। मैं बता रही हूँ बहुत ही शानदार बन के तैयार होती है और बहुत ही यमी लगती है खाने में। एक बार इस तरीके से आप बना के देखें, बिल्कुल दस मिनट में ये परफेक्ट तरीके से बन के तैयार हो जाती है और सॉस में बहुत ही लाजवाब लगती है ये। जब अपना सॉस बन कर के तैयार हो जाए, ये देखिए मेरा सॉस जो है वो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बन के तैयार हो चुकी है। अब इस स्टेज पे हम क्या करेंगे, देखिए इसमें कोई गुठली नहीं है, तो इस तरीके से चलाना है इसे कि इसमें कोई लम्स ना हो, गुठली ना हो। अब इस स्टेज पे हमने जो उबाले थे पास्ता उसे इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएँगे। तो मैंने सारा पास्ता ऐड कर दिया एक साथ, क्योंकि हम एक पॉट के अंदर ही इसे बना के तैयार कर रहे हैं। तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और ये देखिए हमारा परफेक्ट पास्ता बन कर के तैयार हो चुका है। बिल्कुल यमी, टेस्टी और जूसी बनती है, बहुत ही शानदार बनती है।
और बहुत ही ज़्यादा यमी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। आप चाहें तो ऊपर से थोड़े और ऑरिगेनो डाल सकते हैं, थोड़े चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं और ढेर सारा चीज़ डाल सकते हैं जितना आपको पसंद हो। आप अपने पसंद के वेजेस भी इसमें ऐड कर सकते हैं, जैसे चाहें तो आप शिमला मिर्च ऐड कर लें, कॉर्न ऐड कर लें, या फिर आप चाहें तो मशरूम ऐड कर लें, ओलिव्स ऐड कर लें। ये सारी चीज़ें इस पास्ता में बहुत ही ज़्यादा यमी और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। मेरे बच्चों को ये सारी सब्ज़ियाँ ख़ास पसंद नहीं है, इसलिए मैंने ऐड नहीं किया। तो ये देखिए फाइनली हमारा पास्ता बिल्कुल बन के तैयार हो चुका और ये देखिए कितना जूसी, यमी और टेस्टी बन के तैयार हुई है हमारा ये पास्ता। तो इस तरीके से आप भी पास्ता बनाइए और गरम गरम इसे इंजॉय कीजिए। बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगते हैं खाने में, बहुत ही शानदार बनते हैं और 10 मिनट में ये बन कर के तैयार हो जाता है पूरी फैमिली के लिए। तो तो फिर अब कैफ़े स्टाइल पास्ता आप घर में बना सकते हैं अपनी पूरी फैमिली के लिए और उसे आप अपनी फैमिली के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल जूसी और शानदार बन के तैयार होती है ये पास्ता।